नमस्कार स्वारत है आपका नैसन टीवी न्यूज में मैं हुसिमन शुकला आई अरुप करेंगे आज की प्रमोख खबरों की ओर भागलपुर के कज्रैली थाना छेत्र के कज्रैली बाजार के रह्मानी गंज के समीप एक 20 वर्षिय युवक को तेल टैंकर ने रौन दिया जिसे बाइक सवार 20 वर्षिय युवक की बिट्टु कुमार पंडित की मौके पर ही मौत हो गई बताया जा रहा है कि मृतक बीपूर निवासी बिट्टु कुमार पंडित अपने मौसेरी बहन की शादी समारों में शामिल होने के लिए कज्रैली आया था जो अपने सम्मंदी को बाइक से कज्रैली बाजार छुड कर वापस घर लोट रहा था इसी क्रम में बाइक सवार मृतक बिट्टु पंडित तेज रफ्तार की तेल टैंकर के ट्रक की चपेट में आ गया और मौके पर ही मौत हो गई वही मौके पर प्रसिक्षू DSP सह कज्रैली थाना अध्यक्ष डॉक्टर गौरौकुमार अपने पुरिस दलबल के साथ घटनास्थर पर पहुँच कर शौव को अपने कबजे में लेकर पोश्ट मार्टम के लिए भेज दिया और आगे की कारवाई में जुट गये जबकि मौके पर पहुँची DSP ने तेल टैंकर ट्रक के चालक को हिरासत में लेकर तेल टैंकर ट्रक को भी जब्त कर लिया तो आज के लिए बस इतना ही बने रहे है नैसन टीवी न्यूस के साथ